नमस्कार दोस्तों, पेट में अनेक प्रकार के कीड़े पाये जाते हैं और इनके संबंदित लक्षण बड़ों में अलग होते हैं और बच्चों में कुछ अलग हो सकते हैं तो आज हम समझेंगे इनके संबंदित लक्षणों के बारे में, पेट में कीडे पाये जाने का कारण समझेंगे, और essential oil द्वारा हम किस प्रकार से इसका उपाय कर सकते हैं, और क्या तरीका होगा इसका उपाय करने का, तो आएए चलते हम आज के वीडियो सेशन में. दोस्तों, intestinal worms को पेट की या अतडियों की क्रीमी भी कहते हैं, और सामान्य रूप से पेट के कीडे कहते हैं, अंग्रेजी में इसे parasites भी कहते हैं, ये parasites इंसान के शरीर में रहकर पोशक तत्वों को चूस लेते हैं, और इसके वज़े से nutrient deficiency होने की संभावना होती है, मुख्य प्रकार से चार प्रकार की क्रीमी पाई जाती है, जैसे tape warm, hook warm, round warm और pin warm. tape warm से liver में पानी बनने का संभावना होता है, पेट में दर्द हो सकता है या पीलिया होने की संभावना होती है, आम तोर पर round warm से पेट में दर्द, दर्स्थ, खासी बुखार होने की संभावना होती है, पिन वोम से मलदवार में खुजली या यूरीन में जलन होने की संभावना होती है हुक वोम से सांस लेने में दिक्कत अनेमिया और उसके वज़े से आने वाली कमजोरी हो सकते है ये tape worms या जो छोटे worms के अंडे होते हैं बीज होते हैं ये पानी में अफसर पाये जाते हैं और इसलिए ये रोग पानी से फैलता है तो पानी हमेशा गरम करके पिए और सबसे बेटर है कि पानी में एक ड्रॉप peppermint essential oil का डाल कर पानी पीछे तो इससे हमेशा आपको पेट के कीड़े संबंदि समस्या में राहत मिलती है